नमस्तर दोस्तो आपका एक वेफर से स्वागत है आपके अपनी योटूब चानल पूजा घर संसार में दोस्तो जिन महिलाओं को प्रेगनेंसी कंसीव करने में प्रॉबलम आ रही है कई महीनों से आप ट्राई कर रहे हैं और प्रेगनेंट नहीं बन पा रहे हैं तो जो महिला या पूरूस इनफर्टिलिटी फेस करना है उन कपल्स के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा है इस वीडियो में आपको ऐसे पांच काम बताने वाली हूँ जो आपको ओविलेशन से लेकर इंप्लांटेशन तक करना है और ये बहुत ही सफलता पुर्बक बहुत जल्दी आपको गर्वधारन करा देगा इवेन इसे महीने आप पांच दिनों के अंदर गर्वधारन कर सकते हो आपका ये वीडियो बहुत ज़्यादा अच्छा सावित होने वाला है आपके लिए इस वीडियो को कम्प्लेटली लास्ट तक जरूर देखना क्योंकि छोटी लिटेस्ट और मोर इंफोर्मेशन से वरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको प्रते दिन मिलते रहा है आईए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तो प्रेगनेंसी कंसीव करने के लिए थोड़ा आपको आपकी मेकैनिसम को समझना होगा सरीर के और आपकी रिप्रोड़क्टिव सिस्टम कैसे काम करती है उसके विसे में मैं अभी आपको डिटेल्स में बताऊंगी क्योंकि बहुत सारी महिलाओं को ओविलेशन से ल दोनों साइड में यूटरस के तो जिस दिन आपकी पीरेड स्टार्ट होती है उसी दिन आपकी ओवरी में एक अंडा बनना स्टार्ट हो जाता है और जब आपकी पीरेड का दसवा दिन होता है यानि पीरेड जब बिलकुल आपकी चार दिन में या पांच दिन में या सब् वर में खतम हो जाती है उसके बाद day 1 से लेके जो day 10 होता है उसको count कर लेना है और 10 days पे आपके ovulation की प्रकिरिया स्टार्ट हो जाती है जो mature egg है वो release होके tubes में आ जाता है यहीं पे अगर आपके husband का sale मिल जाता है जोसे की ovulation period कहा जाता है और यह ovulation period के बाल 12 से 24 घंटे तक ही आपका रहता है तो इस तोरान अगर आपके husband का sperm आके यहां पे मिल जाता है एक के साथ तो यह again fertilized हो जाता है और देन यह travel करके यानि लोपें चुब में बहुत सारी movement होने लगती है और जो sales है वो multiple sales में divide होने लगते हैं मिलकर के जाइगोड का सकल ले लेते हैं और देन यह जाते हैं uterus के अंदर यहां पे uterus की wall से जाकर implant हो जाते हैं आरोपित हो जाते हैं चिपक जाते हैं तो जिसको बोलते हैं हम implantation तो यह जो प्रकीडिया होती है जो reproductive system work करता है इसे ovulation से लेकर implantation तक आपको ऐसे पांच चीजों को follow करना चाहिए जो कि आपकी ovulation की दोरान कंसीब्मेंट के chances को बढ़ा देता है और दिन अगर आपकी कंसीब्मेंट हो गई है तो implantation के दोरान तक किसी भी चीजों को अर्चन ना आने दे सफलता पुर्वा की implantation हो जाए उसकी भी chances को enhance कर देता है तो फ्रेंट्स अब आपको क्या करना है ओवलेशन के दोरान से ही आप जब contact में रहते हो जिस समय ज़्यादा chances होती है आपके गर्वधारन तो अवलेशन को यदि आप ट्रैक नहीं कर पाते हो तो बेसिकली आपको यह करना है कि जिस दिन आपकी period आती है उसके बाद से आपको 9 में दिन से लेकर अगले के 10-11 दिनों तक alternate ways पर ट्राइ करना है कंसीवमेंट के लिए unprotective relation में रहना है और दिन आपको यह करना है कि जो leg up the wall position है इसमें बहुत सारे लोग गलतियां कर रहे हैं जिसके वज़े से जल से जल गर्वधारन नहीं हो रहा है तो leg up the wall position को है उसको मैं बहुत ही अच्छे सियां से describe कर रही हूं जिसे आपको continuously करना है और leg up the wall position आपको ovulation से लेकर implantation तक repeat करना है इसके पीछे scientific कारण यह है कि जो blood circulation आपकी ovary में होती है और जो आपके reproductive system में होती है वो बहुत ज़्यादा जरूरी है और जब आप leg up the wall position करते हैं तो यहां से आपकी uterus में blood circulation, blood flow बढ़ जाता है जिसकी वज़े से again ovulation से लेकर implantation तक की प्रकिरिया बहुत ही अच्छे से सफलता पुरवग होती है तो आपको क्या करना है जब आपने contact बना लिया है उसके बाद आपको leg up the wall position में रहना है इस तोरान जरूरी नहीं है कि आपके legs wall पे हिट टिके होने चाहिए आपको सबसे पहले contact बनाने के पहले hips क पास दो तकिया रखना है तेरा आपको contact में रहना है उसके बाद friends आपको क्या करना है कि जो आपका leg है या तो आप stool के ऊपर रख सकते हैं या फिर 4-5 pillow आप leg के नीचे रख सकते हैं या फिर आपके partner की सहारा सहयता से आप इन सब चीजों को again बहुत सरलता पुरवग कर सकत बहुत सारी महिलाएं क्या गलती करती है कि contact में रहने के बाद बहुत आप हरवरा जाते हो इस दौरान करवट लेते हो या फिर उटके बैट जाते हो देन आप leg up the wall position करते हो तो इस condition में क्या होता है जो आपके husband का sperm है वो बर्थ कनाल में deposit होने के बाद बाहर आने के chances रहते तो इसलिए जिस condition में आप हो उसी condition में आप आराम से सीधे लेड़ चाहिए और पैर को उचा कर लीजे और इसमें आप पिलो अगरा का सहारा लीजे ए स्टूल का लीजे आपके partner का लीजे ज़रूरी नहीं है wall को ही आपको ढूनना है और फिर ये सारी चीजे करनी है friends जब आप ऐसा immediate करते हो तो जो सेल्स आपके सरीर में आते हैं बर्थ कनाल में deposit हो जाते हैं और यह बहुत फास्ट मूव करके और अंडे तक पहुंच जाते हैं tubes के अंदर यहां पे fertilization के chances से बहुत ही ज़्यादा enhance कर देता है सेकेंड चीज आपको क्या करना है friends जो leg up the wall position है ovulation से लेकर implantation तक repeat करना है क्योंकि बहुत सारी महिलाए ovulation के दौरान leg up the wall position करती हैं और implantation के दौरान नहीं करती है implantation के दौरान भी यह करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि जो fertilized egg है उसको implant होने के लिए blood circulation की ज़रूरत बहुत ही ज़्यादा पड़ती है जिसके लिए friends अगेन आपको leg up the wall position करना होगा इससे और भी ज़्यादा chances हो जाएंगे आपकी conceive के बाद implantation successfully होने के तो आपको leg up the wall position continue करना है oblation से लेकर implantation तक करना है friends आपको इसके अलावा वो food लेना है जिसमें folic seed की मातरा काफी ज़्यादा होती है इसके लिए आप folic seed की tablets भी ले सकते हैं folic यो गहरा नाम से tablets आते हैं medical store पे आप ले सकते हैं folic seed एक बहुत ही अच्छा healthy source होता है आपकी infertility phase जो करनी है उसे दूर करने के लिए साथी साथ जब आपने pregnancy conceive कर ली तो ये बच्चे के development के लिए भी बहुत ज़्यादा जरूरी होता है first stage में यानि first phase में जब बच्चे की brain की विकास होती है heart की विकास होती है इन सब चीज़ों के लिए folic seed बहुत अच्छे मातरा में आपके body के अंदर होना चाहिए तो इसक folic acid बहुत ही अच्छी पाई जाती हो dry fruits में बहुत अच्छी पाई जाती है तो इसको regular base पे continue करना बहुत ज़्यादा जरूरी है अगर आप infertility couple है और face कर रहे हैं आपको गर्वधारा नहीं हो रहा है friends तो यह अगेन बहुत ही ज़्यादा important चीज़ है इस पे बहुत ही तो जी नहीं friends आपको only 30 minutes के लिए यह activity अपनानी है 30 minutes के बाद आप बिलको लोट सकते हैं और washroom जाएए अच्छे से साब सुत्रा हो जाएए क्योंकि आपके infection के chances बढ़ जाते हैं अगर sales जो होते हैं वो चिपक जाते हैं उपरी भाग में तो यहां से infection के भी chances बढ़ते हैं बिलकुल 30 minutes के लिए हैं इस activity को repeat करना है देन आपको use करना है आपका washroom इसके अलावा बहुत सारी महिलाओं को यह भी doubt रहता है कि इसके जो बहुत सारे exercises आते हैं lower abdominal के वो आपको करनी है या नहीं करनी है सीब्मेंट के लिए जैसे कि butterfly आसन हो गया इसके अलावा सूड नमस्कार हो गया तो friends जब आप ovulation और implantation में रहते हो तो भी exercises कर सकते हो यह exercise बहुत हल्दी होता है इसमें आपकी friends blood circulation बढ़ती है oxygen consumption बढ़ती है जो again healthy reproductive system के लिए जरूरी है आपकी ovary के लिए जरूरी है और आ और आपकी reproductive system healthy होना इसके लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होता है oxygen की मात्रा आपकी सरीर में अच्छे से रहे और दूसरा blood circulation continuously अच्छे से होता रहे ताकि new cells अच्छे से develop होते रहे और आपकी एक की capacity है वो भी अच्छे से बनती रहे तो इसके लिए आपको exercises पूरे महीने क करनी चाहिए इवेन जो छोटे मोटे आसान होते हैं butterfly आसन है squat हो गया इसके अलावा सूरे नमसकार है हलका फुलका टहलने का exercises होता है यह बहुत हली होता है आपको पूरे महीने continue रखना चाहिए वरजन पर कंट्रोल करते हुए आपको यह सारी चीजे करनी है बहुत stress बिलकुल नहीं लेना है आपके hormonal balance को सही रखने के लिए जो कि अगेन pregnancy के लिए बहुत ही ज्यादा जयरूरी होता है तो friends यह जो मैंने आपको tip and tricks बताए हैं यह आपको ovulation से लेकर implantation तक करना है ovulation अगर आप find नहीं कर पाती है आपकी period बहुत ज्यादा long है short है तो इसमें बहुत सारी वीडियो मेरे वीडियो के playlist भी मिल जाएंगी उसे आप देखना स्राइट करियो छोटी छोटी चोटी tip and tricks जो है वह आपके बहुत यूसफुल होंगी और बहुत ज़्यादी pregnancy भी conceive करा देंगी I really hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा knowledgeable और बहुत ज़्यादा अच्छी सावित होगी और आप गर्वदरान भी जल से जल कर पाएंगे आज के लिए इतना ही मिलते हैं नेक्स रूडियो में एक नए टॉपी के साथ तब तक अपना ख्याल रखे टेक एर नमस्कार